नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 28 जनवरी 2023 से जिंदगी में होने वाले हैं बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन मित्रों, क्योंकि जीवन में एक बड़ा ही अद्भुत चमत्कार होगा और इस चमत्कार को देखकर आपकी आंखें चार हो जाएगी। मित्रों, वीडियो बहुत खास होने वाली है। आइए सबसे पहले अगर नजर डालें पंचांग पर तो मित्रों 28 जनवरी को शनिवार का वार है, साथ में माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है और मित्रों अश्विनी नक्षत्र है। और आप सभी को बता देते हैं कि साध्य एवं शुभ नामक योग का निर्माण हो रहा है, जो कि बड़ा ही शुभ योग है मित्रों। और वहीं अगर सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य तो मकर राशि में ही विराजमान रहेगा, लेकिन दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह मेष राशि पर संचार करेगा। तो अब ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल एवं नक्षत्रों की चाल पर हम आपको बताने वाले हैं। तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो आइए मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए 3 बार ओम हनुमंते नमः अवश्य लिखिएगा। मित्रों, गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। तो चलिए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार की। तो मित्रों, हमारे गुरु जी कहते हैं कि दोबारा गर्म की हुई चाय और समझौता किया हुआ रिश्ता दोनों में पहले जैसी मिठास कभी नहीं आती है। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा ध्यान रखना कि जब किसी से रिश्ता तोड़ें तो बहुत सोच समझ कर तोड़ें और रिश्ता जोड़ें तो भी बहुत सोच समझ कर जोड़ें, क्योंकि एक बार टूटा हुआ रिश्ता पहले जैसा वापस कभी नहीं हो सकता है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो मित्रों, अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की ओर हम बढ़ते हैं। ध्यान रखिएगा कि घर में किसी छोटी सी बात को लेकर बड़ा कलेश उत्पन्न होने की संभावना बन रही है। तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि अपने बोलचाल के लहजे को सुधारना होगा। आपका ये जो कड़क बोलने का लहजा है, इसे जल्दी से जल्द दूर करें मित्रों। क्षणिक आवेग में आकर कोई निर्णय ना करें, क्योंकि यदि आपने क्षणिक आवेग में बहकर कोई निर्णय किया तो यह निर्णय आपके लिए मित्रों बहुत सारी तकलीफें उत्पन्न कर देगा। यह आपके बच्चों के हितों को हानि पहुंचा सकता है। इसलिए मित्रों बता देते हैं कि थोड़ा सा सावधानी से परिवार की परिस्थितियां सुधारें। अतिरिक्त आय के लिए अपने सृजनात्मक विचारों का सहारा लेंगे तो मित्रों आप अतिरिक्त आय अर्जित करने में सफल रहेंगे। लेकिन दोपहर के बाद किसी पुराने दोस्त से मुलाकात समय को खुशनुमा बना देगी। मित्रों आपका ऐसा पुराना मित्र जो आपसे बरसों पहले बिछड़ा था, कोई स्कूल का प्रिय मित्र हो सकता है या कॉलेज का, तो उसके साथ समय बिताने से जीवन का एक अलग ही अनुभव महसूस करेंगे। मित्रों बता देते हैं कि आप सुनहरे दिनों को याद करके पुरानी यादों में डूब जाएंगे और अपने प्रिय को माफ़ करना ना भूलें। जब आपको लगता है कि आपके पास घर वालों या अपने दोस्तों के लिए टाइम नहीं है तो आपका मन खराब हो सकता है। अब मित्रों चूंकि यह सही भी है कि हमारा जीवन हम अपनों के बीच रहकर व्यतीत करते हैं और जब अपनों के लिए ही टाइम नहीं रहेगा तो थोड़ा सा दुख पहुंचेगा। मित्रों बता देते हैं कि अपने जीवन साथी की नुक्ताचीनी से आप परेशान हो सकते हैं। जीवन साथी की नुक्ताचीनी को दूर करने का प्रयास करें, उनके साथ बिल्कुल प्यार से पेश आए, उनकी बातों को समझे और अच्छे से सुने। साथ ही वह आपके लिए कुछ बढ़िया भी करने वाला है। अगर आ-, आपका प्रेमी आपसे बात नहीं करना चाहता तो ज़बरदस्ती ना करे, उनको समय दे, स्थिति खुद ब खुद सुधर जाएगी। साथ ही आपको बता देते हैं कि सफ़ेद गाय को रोटी खिलाएं, हेल्थ बहुत बढ़िया रहेगी। स्वास्थ्य में किसी प्रकार का कोई ऊंच नीच देखने को नहीं मिलेगा। और आपका यह जो उदारवादी स्वभाव है, यही उदारवादी स्वभाव आपके लिए खुशनुमा पल लेकर आएगा। मित्रों आपको बता देते हैं कि आपको लोगों से जुड़कर रहना होगा। कई बार जीवन में आप अकेला रहने की कोशिश तो करते हैं लेकिन रह नहीं पाते हैं। अब चूंकि मित्रों यदि आपको अकेले में सुकून मिलता है तो आप म-, नकारात्मक विचार मन में बिल्कुल भी ना आने दें। अगर देखा जाए तो यह समय निवेश के लिए बहुत बेहतरीन रहने वाला है, लेकिन उचित सलाह से ही निवेश करें और ज़रूरत के वक्त आपको दोस्तों का सहयोग मिलेगा। मित्रों उचित सलाह से निवेश करना हद से ज़्यादा ज़रूरी होगा, क्योंकि जब आपको अच्छे लोगों का अनुभव मिलेगा तो आप निवेश करने में भी किसी प्रकार की कोई मित्रों लापरवाही नहीं करेंगे। वहीं आपको बता देते हैं कि आप और आपका महबूब प्यार के समुंदर में गोते लगाएंगे और प्यार की मदहोशी को महसूस करेंगे।
किसी वजह से ऑफिस में जल्दी छुट्टी हो सकती है तो इसका आप फ़ायदा उठाएंगे और अपने परिवार के लोगों के साथ कहीं घूमने जाएंगे। साथ ही मित्रों, इस वक्त के अंतराल में आपको अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि माता-पिता के स्वास्थ्य में आपको अचानक से गिरावट देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से थोड़ी सी भागदौड़ आपको करनी पड़ सकती है। लेकिन मित्रों, अगर किसी अच्छे चिकित्सक को दिखाएंगे तो यह समस्या हो सकता है कि हमेशा के लिए आपके माता-पिता के स्वास्थ्य की समस्या दूर हो जाए। वहीं घर में अगर सुख शांति लाना चाहते हैं तो छोटे-छोटे फूलों के पौधों को घर में लगाएं, इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। मित्रों, बता देते हैं कि आपका महबूब और प्यार समंदर में गोते लगाएंगे और प्यार की मदहोशी को महसूस करेंगे। किसी वजह से आपके ऑफिस में जल्दी छुट्टी हो सकती है और इसका आप फ़ायदा उठाएंगे और अपने परिवार के लोगों के साथ कहीं घूमने जाएंगे। अब मित्रों, जब ऑफिस से आपको बहुत लंबे समय के बाद जल्दी छुट्टी मिली है तो क्यों ना इस छुट्टी को यादगार बनाया जाए, मित्रों के साथ, परिवार के साथ कहीं घुमाएं। वहीं वैवाहिक जीवन में स्नेह को दिखलाने का अपना महत्व है और इस चीज़ का अनुभव आप करेंगे। समय अच्छा है, आपका प्रिय आपकी किसी बात पर खिलखिलाकर हंसेगा, लेकिन आपका यह खिलखिलाकर हंसने वाला रवैया थोड़ी सी मुश्किलें पैदा कर सकता है। इसलिए मित्रों, हर किसी के ऊपर और ज़रूरत से ज़्यादा आपको हंसने से बचना है। वहीं आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि बेकार के वाद विवादों से दूर रहें और अपने काम से मतलब रखें। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, लाल मिर्च का एक बहुत ही बेहतरीन उपाय है। क्या करना है, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद यदि आप पाना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि जीवन में किसी चीज़ की कमी ना हो, धन धान्य से परिपूर्ण जीवन हो, तो एक रुमाल में सात लाल मिर्च को बांधकर घर में धन रखने के स्थान पर रखें। ऐसा करने से घर में धन टिकेगा और फिजूल खर्ची नहीं होगी और जितनी ज़रूरत होगी उससे कई ज़्यादा पैसा आपको प्राप्त होगा। वहीं मित्रों, यदि आप जीवन की सर्व बाधा से मुक्ति पाना चाहते हैं तो एक मंत्र है जो आपको रोजाना सुबह शाम जपना चाहिए। सर्व बाधा निर्विमुक्तो धन धान्य सुतावंती ही मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय।
मंत्र जाप की सहायता से आप अपने जीवन की सभी बाधाओं से मुक्त हो जाएंगे। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस मंत्र का जाप करने वाला व्यक्ति जीवन में धन धान्य संतान सुख समृद्धि से भर जाएगा। मित्रों, इसका जाप प्रतिदिन एक माला करना चाहिए। ये दुर्गा सप्तशती का सिद्ध मंत्र है। यदि आपको मंत्र समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखने का बोल सकते हैं, हम आपको लिखित में इस मंत्र को प्रदान करने का मित्रों प्रयास करेंगे। तो वीडियो में बताए गए उपाय एवं मंत्र बड़े ही सिद्ध है, एक बार अवश्य आजमाइएगा मित्रों। इन्हें आजमाने से ना ही आपको कोई धन खर्च करना है और ना ही लाखों करोड़ों रुपए की कीमत चुकानी है। तो अब आप सभी को बता देते हैं कि वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटे भी अवश्य ही दबा।